Hello friends, this is Chetan. अभी अभी Kerala में एक बहुत बड़ा ब्लास्ट हुआ है और इस ब्लास्ट में ईसाई लोगों को निशाना बनाया गया। आप ये देख सकते हैं हिंदुस्तान टाइम्स की न्यूज है कि one killed, over twenty injured in explosion at convention centre in Kerala Kochi. और जैसे ही ये धमाका हुआ, गवर्नमेंट ने एनएसजी और एनआई की टीम को जांच करने के आदेश दे दिए, क्योंकि इस धमाके का कनेक्शन हमास को बताया जा रहा है। एक्चुअली हुआ ये कि Kerala के कोच्चि में एक जगह है कलामसारी, वहां के कन्वेंशन सेंटर में तीन दिनों तक प्रार्थना सभा होने वाली थी, जिसमें करीब दो हज़ार लोग शामिल हो रहे थे। और उसी वक्त एक जोरदार धमाका हुआ जिसमें एक महिला की मौत हो गई और बहुत सारे लोग घायल हैं। लेकिन इस हमले की अजीब बात यह है कि इसका कनेक्शन हमास के साथ बताया जा रहा है, क्योंकि इस कन्वेंशन सेंटर में कुछ यहूदी लोग भी मौजूद थे और जिन लोगों ने धमाका किया शायद उनका निशाना ये यहूदी लोग ही होंगे, क्योंकि इससे जस्ट एक दिन पहले Kerala के मल्लापुरम में एक रैली आयोजित की गई थी और इस पब्लिक रैली को हमास के जो लीडर हैं खालिद मशाल, उन्होंने एड्रेस किया था, जिसमें हमास के जो पूर्व चीफ हैं खालिद मशाल, इसने हिंदुत्व और यहूदियों के खिलाफ जहर भी उगला था। और इस रैली में यह भी कहा गया कि बुलडोजर हिंदुत्व और रंग भेदी यहूदीवाद को उखाड़ फेंको। साथ में इस रैली में यह भी कहा गया कि हमास भारत में कोई प्रतिबंधित या फिर कोई आतंकवादी संगठन नहीं है। हालांकि जैसे ही ये धमाका हुआ, गवर्नमेंट ने जांच एजेंसियों को इस जगह पर भेज दिया और जब तक ये जांच पूरी नहीं हो जाती ये एजेंसी Kerala में ही रहेगी। नाउ Kerala के ये ईसाई कन्वेंशन सेंटर में जो हमला हुआ है वो कैसे हुआ, क्यों हुआ और किसने किया, क्या इसका सच में हमास से कनेक्शन है, ये तो जांच पूरी होने पर ही पता चलेगा। लेकिन सोचने वाली बात यह है कि इसी ही वक्त क्यों हमला हुआ। लेकिन israel hamas war के दौरान इंटेलिजेंस एजेंसी ने एक अलर्ट भी जारी किया था, जिसमें बाकायदा जिक्र किया गया था कि भारत में यहूदियों से संबंधित जितने भी प्लेसेस हैं वो आतंकियों के निशाने पर हो सकते हैं। फ्रेंड्स, इतना ही नहीं, रिसेंटली दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने आईएसआईएस के जिन दो आतंकवादियों को गिरफ्तार किया था, उन्होंने भी मुंबई के चावर्ड हाउस, जो कि यहूदियों का एक इंपॉर्टेंट प्लेस है, वहां का वीडियो विदेशों में बैठे आतंकवादियों को भेजा था। नाउ इजराइल और हमास में जो वॉर चल रही है वो ठीक है, लेकिन इसकी आग भारत तक पहुंच गई फ्रेंड्स, इसका अंदाजा किसी को नहीं था। देखते हैं जांच में क्या सामने आता है, लेकिन इस न्यूज में अगर कुछ डेवलपमेंट्स होती हैं तो हम उस पर जरूर डिस्कस करेंगे। सो आज के लिए इतना ही, thank you.